नमस्कार इंकलाब टीवी चैनल में आपका स्वागत है सफलता पूर्वक्त मनाया गया शाश्वत संसकार का सात्वा इस्थापना रिवस अपने लिए जीए तो क्या जीए तुझ जी एदिल जमाने के लिए इस मूल मंतर के साथ स्थापित शाश्वत संसकार का सात्वा इस्थापना रिवस समारो सदर अस्पताल के पास धूमधाम से मनाया गया इस अपसर पर साल भर में अंतिम संसकार किये गए सभी प्रतात्माओं की शांती के लिए पूजा हवन एवं शांती भोज किया गया इस अपसर पर शाश्वत संसकार के संस्थापक अध्याक्षित संजे केशुरी ने बताया कि साथ सालों में हम लोगों ने 293 लावारिस शवों के अलावा ऐसे शवों का भी विधी पूर्वक अंतिम संसकार किया है जो पहले गंगा नदी में फेक दिये जाते थे इसके अलावा समाज में नैतिक मुल्यों का प्रचापसार एवं पर्यावनन सरक्षन शाश्वत संसकार का एजिंडा है कोशाध्याक्ष अमदनात प्रिसाद ललन ने कहा कि शाश्वत संसकार के उदेश्यों को पूरा करने के लिए समान विचार धारा के सभी लोगों को संगधन से जोड़ा जाएगा सच्जिव नरेश कुमार गुपता ने कहा कि हम लोगों ने ऐसे ऐसे विभथ सलावारिस लाशों को अपने हातों से अंतिम संसकार किया है जिने उनके परिजन भी छूने से संकोच करते अगर वो भी उन्हें देखते तो आईए देखते हैं यह स्पेशल रिपोर्ट हमारे रिपोर्टर सोनू जा के साथ इस पावन उदेख के साथ रशित की गई है कि पहले लावारिस लाश्तों गंगा मया में परवाहित कर दिया जाता है इससे नासित गंगा में पर्चुसित होती थी, वालकि हमारे दन मानिता है, जिस भी सब का इजी पुर्व कंचिन संस्कार महीं होता है, उसके आत्मा को सांती नहीं होती है। इस पावन उद्यव को लेकर आज हम लोग अपने संस्कार का सात्मा अस्था का दिरस मना रहे हैं और हर वर्ष की वादि, साल वर्ष इसने लिए हम लावारे सभो काते संस्कार करते हैं उनके आत्मा के संस्की के लिए। पूया पादिया रहवन होता है और सांती भोज किया है। इसमें परे संध्या में साहर के चनमाने लोग और जरिद नरायन इस साथ भोज कर पैट कर सांती भोज ग्रहन करते हैं। धियिए संस्कार का संस्कार का और हमारे पाईं टरफ स्षिMore नरेश कुमार भुपता संस्ता के सचीव है। एक उसते थाह और हमारे दाहीने पलब करना। कश्फर संस्कार के कोशा इएछ होने के साथ साथ। संस्कार की आत्मा हैं। हमारे अनेख सफी हैं कंडी दिव विधि पुरवक्त आंतिन संस्कार का तृया संपन कराते हैं इनको इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलेए हुआ हुआ है